बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम आपके लिए बहुत ही प्यारा लेटेस्ट डिज़ाइन का Crochet Baby Hairband लाए हैं। आप इस डिज़ाइन में चाहें तो बेबी फ्रॉक के लिए जो हम बेल्ट बनाते हैं वो भी बना सकते हैं, और अगर आप इसमें तूरन पट्टी बनाएंगे तो ये और भी खूबसूरत लगेगी। मोती लगाएं या सिंपल, वो आपकी चॉइस है। कलर भी आप अपनी पसंद के डाल सकती हैं। तो यहाँ पे हमने 2.5 एम का क्रोशा हुक लिया है और पर्पल और ऑफ वाइट के कलर से हमने इसको बनाना स्टार्ट किया है। सबसे पहले आपने स्लिप नोट लगानी है, उसके बाद फोर चैन बनाइए। फोर चैन बनाने के बाद दो बार थ्रेड को हम क्रोशा के ऊपर रैप करेंगे इस तरीके से, और फर्स्ट वाली चेन में हम क्रोशा डालेंगे और तीन बार में थ्रेड को हम ओवर करेंगे। डबल क्रोशा में तो हम दो बार थ्रेड को ओवर करते हैं दो दो फंदे करके, बट यहाँ पे हम ट्रिपल क्रोशा बना रहे हैं तो दो दो फंदे करके हम तीन बार में ओवर करेंगे इस तरीके से। तो एक छोटा सा हम सर्कल बना लेंगे। इसके बाद हम थ्री चेन लेंगे। तीन चेन बनाने के बाद क्रोशे के ऊपर आपने बल लगाना है और इस सर्कल में लंबाई में खींचते हुए थ्रेड को लूप्स बनाइए, ओवर नहीं करना, बस आपने लूप्स बनाते जाना है। और कितना लूप्स बनाने हैं, यहाँ पे आपने आठ लूप्स बनानी है, ठीक है। एट लूप्स हम बना लेंगे इस तरीके से लंबाई में खींचते हुए थ्रेड को। बहुत सिंपल सा ये डिज़ाइन है, बस आपको थोड़ा सा ध्यान से देखना है। आठ टाइम आपको इस तरीके के लूप्स बना लेने हैं। यहाँ पे हमारे पास आठ लूप्स कंप्लीट हो चुके हैं। अब इसको बनाना किस तरीके से है, देखिए हमने बल लगा के क्रोशा के ऊपर अपने लूप्स बनाए हैं तो हमारे पास सोलह हो जाएंगे। अब इनको दो दो करके ओवर करते जाएंगे हम इस तरीके से। क्रोशा में से दो दो फंदे हम निकालते जाएंगे। आठ टाइम में आपको जो है लूप्स ओवर करनी है। बस लास्ट के हमारे पास तीन फंदे जो बचेंगे उनको हम एक साथ ही ओवर करेंगे। ध्यान से देखते जाइए कि हम किस तरीके से आपको बनाना यहाँ पे सिखा रहे हैं, ठीक है। देखिए ये तीन फंदे हमारे लास्ट के हैं तो एक साथ ही हम बना लेंगे। दो फंदे हमारे डिज़ाइन के बचेंगे और एक फंदा हमने जो स्टार्टिंग में थ्री चेन ली थी डिज़ाइन को शुरू करने से पहले जो तीन चैन बनाई थी उसका था, तो तीन फंदे एक साथ लास्ट के ओवर करने के बाद हम तीन चैन लेंगे। अब तीन चैन बनाने के बाद थ्रेड को हम क्रोशा में से निकाल लेंगे और डिज़ाइन के ऊपर जो आपको ये छोटे छोटे स्टिच नज़र आ रहे हैं, अब इसमें डिज़ाइन डालेंगे हम। तो फर्स्ट वाला ये वाला जो हमारा स्टिच है अभी हमने ओवर किया है, आ, लास्ट का जो फंदा ओवर किया इसके ऊपर आपको छोटा सा स्टिच नज़र आएगा, इसी में क्रोशा डाल के आपने थ्रेड को ज्वाइन करना है। तो ज्वाइन करने का तरीका बहुत इजी है, बस आपने थोड़ा सा सरा इसका छोड़ते हुए इसमें थ्रेड को ज्वाइन कर लेना है।
और नेक्स्ट हमारा जो ऊपर का स्टिच है उसमें हम क्रोशा इस तरीके से डालेंगे। और यहाँ भी सेम जैसे हमने अभी ऑफ वाइट कलर से लूप्स लिए हैं, ऊपर की साइड पे भी हमें सेम बनाने हैं। बल लेते हुए क्रोशा के ऊपर आठ हमारे पास स्टिच हैं तो हम आठ बार में थ्रेड को इस तरीके से बनाते जाएंगे। क्रोशा के ऊपर बल लगाना है और ऊपर की साइड पे ये छोटे छोटे आपको स्टिच नज़र आएंगे ऊपर की साइड पे, तो यहाँ पे हम डालते हुए इसमें लूप्स बना लेंगे। यहाँ भी हमें सेम तरीके से जो है फंदे ओवर करनी है, दो दो करके। एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और लास्ट में ये आठ। तो यहाँ भी हमने आठ टाइम में अपने फंदे ओवर किए हैं दो दो करके। अब एक चेन लेके यहाँ भी हम थ्रेड को निकाल देंगे क्रोशा के ऊपर। देखिए हमने ऑफ वाइट कलर से डिज़ाइन बना लिया, इसके ऊपर हमने पर्पल कलर की रो भी बना ली है। अब फिर से हम जो तीन चेन लेके हमने ऑफ वाइट कलर का थ्रेड छोड़ा था उसको वापस क्रोशा में हम डालेंगे और दूसरी साइड पे टर्न करेंगे। ठीक है, साइड हम घुमा लेंगे, यानी हम उल्टी साइड पे आ, अपना जो डिज़ाइन है वो बनाएंगे। बल लगा के क्रोशा में जो तीन चैन हमने ऑफ वाइट कलर के डिज़ाइन को स्टार्ट करने से पहले बनाई थी, दूसरी साइड पे उसी चेन सर्कल में आपको एट टाइम में फिर से रिपीट लूप्स लेनी है क्रोशा में। बस सिंपल सा डिज़ाइन है, एक साइड पे आपको बना के दूसरी साइड पे पर को टर्न करना है और रिपीट फिर से आठ लूप्स क्रोशा में इस तरीके से लेनी है। अब यहाँ भी दो दो करके ओवर कर लीजिए, एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और लास्ट का जो हमारा आठवां स्टिच है उसको हम तीन फंदे एक साथ ही ओवर करेंगे। जैसे हमने फर्स्ट वाला डिज़ाइन बनाया है सेम यहाँ भी लास्ट के तीन फंदे एक साथ ही ओवर करेंगे। अब फिर से हमें तीन चैन लेके क्रोशा को थ्रेड में से निकाल लेना है और यहाँ पे फिर से हमें कलर चेंज करना है। इसके ऊपर पर्पल कलर के थ्रेड को अब हम लेंगे, कट नहीं करना, साथ साथ ही हम डिज़ाइन के साथ लेके इसको चलेंगे। तो दूसरी साइड पे एक चैन लेके हमने पर्पल कलर के थ्रेड को छोड़ दिया था। अब वापस क्रोशा में लेते हुए हम ऊपर के जो हमारे आठ स्टिच हैं उसमें हम रिपीट डिज़ाइन बनाएंगे बल लगा के।
आठ हमारे पास ऊपर की साइड पे स्टिच हैं छोटे छोटे, आपको ये तार नज़र आ रहे हैं, इसी में हम क्रोशा डालते हुए इसमें डिज़ाइन बनाएंगे सेम इस तरीके से। इसमें पर्पल कलर की थ्रेड में हम थोड़ा कम लंबाई में अपने लुप्स खींच रहे हैं, ठीक है। ऑफ वाइट कलर में हम थोड़ा ज़्यादा लंबाई में लुप्स ले रहे हैं, बट यहाँ पे पर्पल कलर में हमारी जो लुप्स की लेंथ है वो थोड़ी कम है। अब फिर से रिपीट दो दो करके हम सारे फंदे ओवर कर लेंगे। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से हम यहाँ पे आपको बनाना समझा रहे हैं। अगर कोई भी पॉइंट आपके समझ में ना आए तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई इंशाल्लाह आपको मिल जाएगा। हम जो भी वीडियो अपलोड करते हैं सबसे पहले उस पर आपका रिस्पॉन्स पढ़ते हैं, यानी उस पर जो भी कमेंट्स आते हैं वो हम ज़रूर पढ़ते हैं और उनका रिप्लाई भी देते हैं। तो पर्पल कलर की रो हमने कंप्लीट कर ली है। अब आगे हमने किस तरीके से बनाना है देखिए, अब हम पर को टर्न करेंगे, ठीक है। इस तरीके से हम घुमा लेंगे और जो तीन चैन ऑफ वाइट कलर से लेके हमने थ्रेड छोड़ दिया था वापस क्रोशा में डालेंगे। और देखिए आपको ये तीन चैन का जो लुप्स नज़र आ रहा है, डिज़ाइन शुरू करने से पहले जो हम तीन चैन बनाते हैं उसी में आपको रिपीट फिर से एट टाइम में लुप्स लेनी है। आठ बार में हम लुप्स बना लेंगे और दो दो करके हम ओवर कर लेंगे। बहुत सादा सा ये डिज़ाइन है, जो बिगनर्स हैं उनके लिए हम थोड़ा जो है डिटेल में यहाँ पे समझा रहे हैं। तो दो दो करके आप सारे फंदे निकाल लीजिए। लास्ट के जो हमारे तीन फंदे हैं उनको एक साथ ही अपने क्रोशा में से ओवर कर लेना है। तो ये हमारा तीसरा डिज़ाइन चल रहा है। अब यहाँ पे हम तीन चैन लेके थ्रेड को क्रोशा में से निकाल लेंगे। इसके बाद देखिए लास्ट का जो फंदा हमने ओवर किया है इसके ऊपर आपको ये छोटा सा तार नज़र आएगा। हम इसी में क्रोशा डाल के सेकंड कलर लेंगे क्रोशा में, सीधा करते हुए आपने थ्रेड डाल लेना है क्रोशा में और आपने इसको खींचते हुए इसी तार में से निकाल लीजिए। अगर आप नए नए क्रोशा वर्क सीख रहे हैं तो यहाँ पे ध्यान से देख लीजिए। अब थोड़ा सा थ्रेड को हमने खींचना है और इससे नेक्स्ट जो हमारा स्टिच है हम रिपीट क्रोशा के ऊपर बल लगा के इसमें लुप्स बनाते जाएंगे। आठ टाइम में आपको लुप्स बनाने हैं और दो दो करके ओवर कर लेने हैं। अब लास्ट के जो हमारे दो स्टिच हैं उनमें भी सेम हम लुप्स बना लेंगे। अब इनको हम दो दो करके निकालते जाएंगे।
और हाँ, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो हम आपको रिकमेंड करते हैं और भी काफ़ी अच्छे अच्छे और ख़ूबसूरत से डिज़ाइन हमने अपने चैनल पे डाल रखे हैं। वीडियो वीडियो देखने के लिए चैनल ओपन कीजिए या प्लेलिस्ट चेक कीजिए। तो अब हम लास्ट का इस फंदे को भी हम ओवर कर लेंगे। तो एक और पैटर्न हम आपको कंप्लीट करके दिखाते हैं। यहाँ पे हमने चार पैटर्न बना ली हैं, तो टोटल हमने इसमें बीस पैटर्न बनाई हैं, ठीक है। आप जिस किसी के लिए भी बनाएं, यानी बेबी के हेड के अकॉर्डिंग आप बना सकते हैं, इसमें कम या ज़्यादा डिज़ाइन डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डोर बनाएंगे बांधने के लिए। तो डोर बनाने के लिए जो तीन चैन हमने छोड़ी हैं क्रोशा में वापस से डालेंगे और इस तरीके से क्रोशा के ऊपर बल लगा के जैसे हम बना रहे थे तीन चैन के लूप्स में, लूप्स लंबाई में खींचते हुए बना रहे थे, सेम वैसे ही दो बार में हम बनाएंगे। एक लूप्स हमारा चेन वाला और दो हम और बना लेंगे तो तीन हो जाएंगे। इन सबको एक साथ ओवर करना है। इसके बाद बंद करने के बाद इसी स्टिच के ऊपर, यानी इसी डिज़ाइन के ऊपर आपको जो थोड़ा सा फंदा जहाँ पे हमने बांधा है ना, सेम वहीं पे आपको तीन टाइम्स में फिर से रिपीट लूप्स लंबाई में बनाने हैं। बंद करने के बाद इसके ऊपर फिर से हमें तीन लूप्स लेनी है तीन टाइम, और इन सबको एक साथ ओवर कर लेंगे। थोड़ा सा थ्रेड को फिर से खींचेंगे तो बहुत आसान है, आप इस तरीके से बना सकते हैं। और चाहे तो डबल क्रोशा भी आप बना सकते हैं, दो दो डबल क्रोशा भी बना सकते हैं, जैसे आपको इजी लगे आप वैसे ही इसकी डोर बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने डोर इसकी कंप्लीट कर ली है। आप आ, कम या ज़्यादा अपने हिसाब से भी डोर को बना सकते हैं। अब लास्ट में आ, दो जो डिज़ाइन है हम स्किप करके जो हमारा दूसरा है, ठीक है, उसमें हम रिपीट यही डिज़ाइन बना लेंगे लास्ट में। तो इस तरीके से कुछ हमारा डिज़ाइन जो है कंप्लीट हो जाएगा। तीन चैन लेके वापस जिस स्टिच में हमने डिज़ाइन डाला है ना, वहीं पे स्लिप स्टिच से बंद करके एक्स्ट्रा जो थ्रेड है उसको आपने नीडल या फिर क्रोशा से बीच में एडजस्ट कर लेना है, ताकि इस तरीके से फिनिशिंग आ जाएगी आपके वर्क में। तो यहाँ पे हमारा खूबसूरत सा crochet baby headband ready to use है। मोती लगाने से इसकी लुक और भी खूबसूरत हो गई है। आप चाहें तो सिंपल भी बना सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो यहाँ से आपने लाइक करना है। इस तरह के अच्छे अच्छे पैटर्न देखने के लिए आपने चैनल को SCBRIBE करके बेल आइकन ज़रूर ऑन कर लेनी है। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।